Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है टू कलर्स का, जिसे कि आप किसी के भी स्वेटर्स में लगा सकते हैं, स्पेशली किड्स के स्वेटर्स में। ये जो डिज़ाइन है फ्रेंड्स, इसे आप बैग बनाने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। बैग में भी बहुत ही सुंदर लगेगा ये डिज़ाइन अगर आप उसमें भी डालोगे, किसी भी शॉल में, ठीक है, किसी भी मफलर में, सब में ये बहुत अच्छा लगेगा, कैप्स में बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इस डिज़ाइन को। इसके लिए फ्रेंड्स इसमें टेन का कास्ट ऑन आपने करना है, टेन के मल्टीपल्स में। ये मैंने पहले येलो कलर लिया है, इससे आपने ये पूरी सीधी सीधे फंदे बुन लेने हैं, सारी की सारी सिलाई सीधे सीधे बुन लेने हैं आपने। पूरी फर्स्ट रो है आपकी ये, इस तरह ही पूरी रो आपने ये कंप्लीट कर लेनी है। फर्स्ट रो आपने ले ली है, सेकंड रो रॉन्ग साइड पे पर्ल ऑल द स्टिचेस, इस तरह उल्टे उल्टे आपने ले लेने हैं सारे के सारे स्टिचेस। सॉरी फ्रेंड्स, आपको शोर बहुत आ रहा होगा, इसके लिए मैं बहुत बहुत ज़्यादा आपसे माफ़ी चाहती हूँ। इस तरह उल्टे उल्टे फंदे आपने ले लिए हैं। ये हमारी सेकंड रो है, ठीक है फ्रेंड्स। दो और आपने ऐसी सेम रिपीट करनी है rows. First knit all stitches and the second row purl all stitches.
ये फोर रोज हमने ले लिए फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसके बाद फिफ्थ रो लेनी है हमने, तो फिफ्थ रो हमने लेनी है रेड के साथ, जो रेड है। पहला हमने इससे इसे बुन लिया है। उसके बाद देखिए दो और फंदे आपने इस तरह से ले लेने हैं, एक, दो। दो फंदे लेने के बाद देखिए पहले आप समझ लीजिए पांच फंदों का डिजाइन है, one two three four five, ठीक है फ्रेंड्स। दो फंदे आपने लेने थे। उसके बाद देखिए दो फंदे इस तरह से आप बना लीजिए। ये वाला फंदे में इसमें डिजाइन डलेगा तो इसमें आपने देखिए काउंट करना है, ये वन, ये और ये थ्री। यहाँ से अंदर से इसको लेते हुए इस तरह से आपने बन, बना देना है, इसको इसमें लेके आना है। Then उसके बाद इससे छोड़ के इसमें सेकंड वाले पे आपने ये डालना है, ठीक है फ्रेंड्स। सेकंड वाले पे इस तरह से इस फंदे से देखो इस इस साइड से पहले जो पहले आपने दो बुन दिए उसमें ये सेकंड से निकाला है। अब इस वाले स्टिच, ये वाला स्टिच है, इसके फर्स्ट इसमें निकालना है आपने, इस वाले में यहाँ पे डालना है और इसको इस तरह से रैप करना है और ये इस तरह निकल गया। फिर ये इस पे ही पकड़ लेने हैं आपने ऐसे करके इस तरह ले लिया। अब इस साइड वन टू थर्ड पे ये लिया है तो यहाँ पे वन टू टू पे ये ले रखना है और ये इस तरह से इसमें डाल के इस तरह ले लेना है। फिर इस साइड से वन फर्स्ट वाले में डाल दिया और ये इस तरह निकाल दिया। सारे के सारे स्टिचेस इसके अंदर डाल के फाइव स्टिचेस है ये, और इनको आपने इस तरह से बुन देना है वन स्टिच बना के। वन स्टिच ले लिया। फिर ये वाला स्टिचेस भी लेके इसके ऊपर से ही जो वन स्टिच बनाया था इसके ऊपर से लेके इस तरह से ये निकाल देना है और नेक्स्ट स्टिचेस आपने इस तरह बुन देने हैं, ठीक है। यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे फाइव स्टिचेस आपने बीच में रखने, one two three four five, five stitches आपने ले लिए। उसके बाद ये डिजाइन फिर से डलेगा तो ये one two stitches, one two three, थर्ड स्टिचेस से इस तरह से अपने लेके आना है, इसको इस पे रख देना है। Then इस साइड से ये आ गया फ़र्स्ट, ये आ गया सेकंड। सेकंड स्टिच इस तरह आपने नीडल्स आपने इस तरह निकालनी है, इस तरह से इसको लेना है और ये ये देखिए इस तरह ये निकाल दिया और ये भी इसी नीडल्स पे आपने रख देना है। Then उसके बाद इस वाले में, फ़र्स्ट वाले में डालना है। Then ये इसको ऐसे लेके ये निकाल दिया। फिर इन तीनों को इसमें लेके फिर इस साइड को आपने करना है वन टू वन, फ़र्स्ट वाले में टू, फाइव के फाइव इसमें लेके आपने इसे बुन देना है। इस तरह ले लिया है, ये कर देना है और फिर ये स्टिचेस इसके ऊपर से इसको इस तरह निकाल देना है। निकाल दिया। उसके बाद दोनों स्टिचेस आपने बुन लेने हैं। ये देखिए, ये बन गया आपका फ्लावर। फिर से वन टू थ्री फोर और ये फाइव। फाइव स्टिचेस में हमने डिज़ाइन डालना है। तो वन टू और ये थर्ड स्टिच जो मिडल वाला स्टिच है, इसमें थर्ड पे ले जाके देखिए, ध्यान से देखिएगा, ये वन, ये टू और ये थ्री, थ्री ले लिया, फिर इस नीडल में निकाल दिया। फिर इस साइड वन, ये वन है, ये टू है, सेकंड वाले में डाल के इस तरह निकालना है और ये इस तरह से ये रेड वाला इसमें से निकाल देना है ए। फिर इस वाले में, इस वाले स्टिच में देख रहे हैं, इस वाले स्टिच में इसमें डालना है, इसमें फर्स्ट पे ही डालना है। ये निकाल दिया। फिर इन सबको एक तरफ को लेके और फिर से इस वाले में थर्ड पे किया था तो इस वाले में सेकंड, फर्स्ट सेकंड, फिर इस साइड में फर्स्ट पे, फिर फिर से पाँचों के पाँचों थ्री फोर और ये फाइव है। इन फाइव को लेके इनका सबको एक साथ बुन के आपने इनका फाइव के वन स्टिच बना देना है। ठीक है फ्रेंड्स, वन स्टिच बना दिया, रेड वाले सारे छोड़ देने हैं। ये वाला स्टिच इस पे लेना है और जो वन स्टिच बनाया था ये इसके ऊपर से इस तरह से लेके आना है और इस तरह आगे ये दो सारे स्टिचेस इस तरह आपने बुन लेने। ठीक है फ्रेंड्स, ये वाली सिलाई पूरी रेड से आप ले लीजिए। ये हमारी सिक्स रो होगी। सिक्स रोज का ये पैटर्न है फ्रेंड्स, यही पैटर्न आपने इसमें रिपीट करना है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह का ये डिज़ाइन आपको दिखेगा। I hope कि आपको ये डिज़ाइन पसंद आया फ्रेंड। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नई और अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.